हम्म अच्छा तो ये ऐसे होगा। हम्म ठीक है। बस कर केतकी, कितनी देर से पढ़ाई कर रही है। चल मेरे साथ जरा खाना बनवा दे। अभी आई माँ। ये है केतकी, जो देखने में बहुत काली थी। केतकी के घर में उसकी माँ सरिता और उसका बड़ा भाई सुनील रहते थे। सुनील एक फैक्ट्री में काम करता था, जबकि केतकी कॉलेज में पढ़ाई कर रही थी। वो पढ़ने में बहुत ही होशियार थी। उसे पढ़ाई करना बहुत पसंद था। बस केतकी का रंग बहुत काला था, जिसकी वजह से उसकी माँ सरिता को उसकी बहुत चिंता होती थी। फिर उस दिन रसोई में, तेरे पेपर कब है केतकी? माँ बस अगले महीने, फिर मेरी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाएगी। हम्म उसके बाद क्या सोचा है? माँ मैं शहर जाकर बच्चों को पढ़ाऊँगी। हैं? और यहाँ कौन रहेगा मेरे पास? क्यों? भैया है तो सही, और वैसे भी उनकी शादी तो होने ही वाली है, तो आपके पास भैया भाभी दोनों रहेंगे। हम्म देखना, सुनील की शादी को अब बस बीस दिन रह गए हैं और कुछ भी तैयारी नहीं हुई अभी तक। अगर शादी में कुछ कमी रह गई तो सुनील के ससुराल वाले गुस्सा करेंगे। <laughs> क्या हुआ, तू हंस क्यों रही है? <laughs> हंस इसलिए रही हूँ माँ कि आप तो ऐसे घबरा रही हो जैसे शादी सुनील भैया की नहीं मेरी हो रही है। अरे आप लड़के की माँ हो, आपको किस बात की टेंशन? <laughs> ये बात तो तूने सही कही, देख लूँगी पटवारी को। <laughs> ये हुई ना बात। सरिता का बेटा सुनील सुनीता से शादी कर रहा था। वो उसके साथ कॉलेज में पढ़ती थी। दोनों को प्यार हुआ और दोनों ने शादी का फैसला कर लिया। सुनीता का भाई पटवारी था। इस बात का सुनीता को बहुत घमंड था और वो एक नंबर की नक चढ़ी थी। ऐसे ही वक्त गुजर गया और फिर सुनील और सुनीता की शादी हो गई। लेकिन इस शादी के बाद से सब कुछ बदल गया। आते ही सुनीता ने केतकी और सरिता से लड़ाई शुरू कर दी। रोज की तूतू मैमे की वजह से सरिता का स्वास्थ्य बिगड़ने लगा और फिर वो एक दिन चल बसी। और फिर एक दिन सारा दिन बस पढ़ाई का नाटक करती रहती है, घर का काम कौन करेगा? सॉरी भाभी, बताओ ना क्या करना है। अच्छा तो अब ये भी मैं बताऊं? क्यों, तेरे पास आँखें नहीं है? काली कलूटी तो है ही, साथ में दिखाई भी कम देता है क्या? भाभी मुझसे कोई गलती हो गई? हाँ हो गई, और बहुत बड़ी गलती हो गई। अच्छा तो तब होता जब तू भी अपनी माँ के साथ निपट लेती, कम से कम हम तो चैन से रह पाते। रोज रोज के तानों से केतकी परेशान हो चुकी थी। वो रोते हुए वहाँ से चली गई। उसने कभी नहीं सोचा था कि उसकी माँ के मरने के बाद उसे ये सब सुनना पड़ेगा। उधर उसे रोते हुए देखकर सुनील ने अपनी पत्नी सुनीता से पूछा,
तुमने कुछ कहा क्या केतकी को? वो रो क्यों रही है?
कहा ना, पढ़ाई का बहाना करके बैठी रहती है सारा दिन, घर का सारा काम मुझे अकेले को करना पड़ता है। तुमने इसकी जल्दी से शादी करा दो।
हाँ लड़का देख तो रहा हूँ, पर
पर तुम्हारी बहन का काला रंग देखकर उससे कोई शादी करने को राजी नहीं है है ना?
नहीं, ऐसी बात नहीं है। वो तो कोई अच्छा लड़का मिल नहीं रहा है ना इसलिए।
जितनी वो काली है ना, कोई अच्छा लड़का मिलेगा भी नहीं उसको। अरे किसी से भी ब्याह दो, क्या फ़र्क पड़ता है? कम से कम उसका घर तो बसेगा और मेरा भी पिंड छूटेगा।
तुम ऐसे क्यों बोल रही हो? ऐसे किसी से भी कैसे करा दूँ? बहन है वो मेरी।
ओफो, तुम तो ना बस छुप ही रहो। और अगर ज़्यादा प्यार आ रहा है ना अपनी बहन पर तो तुम कर लो अपनी कोशिश। और जब कोई लड़का ना मिले ना तो मुझे बताना। मेरे गाँव में बहुत लड़के घूम रहे हैं, किसी ना किसी के सर मढ़ी दूँगी इसे। केतकी अपने भैया भाभी की बात सुन रही थी। वो बस रोए जा रही थी। तभी उसने फैसला किया कि वो अब अपने भैया पर बोझ नहीं बनेगी और अपनी ज़िंदगी खुद संवारेगी। और ऐसे में उसे याद आया गौरव जो उसी के कॉलेज में पढ़ता था। पूरा कॉलेज उसके रंग का मज़ाक बनाता था। बस एक गौरव ही था जो उसकी इज़्ज़त करता था और उसे पसंद भी करता था। गौरव पढ़ाई के बाद शहर जाकर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहा था। जाते वक्त उसने केतकी को अपना फ़ोन नंबर दिया था।
केतकी, कहाँ जा रही है तू?
जाने दो उसे, लौट आएगी। जाएगी कहाँ? केतकी ने घर से बाहर निकलते ही गौरव को फ़ोन किया और उससे मदद मांगी। गौरव ने उसे अपने पास शहर बुला लिया। वहाँ गौरव उसे स्टेशन पर लेने आया। गौरव की मदद से केतकी एक स्कूल में बच्चों को पढ़ाने लगी और अपने खर्च भर को पैसे कमाने लगी। केतकी ने फैसला कर लिया था कि वो कुछ बड़ा करके दिखाएगी और उसके बाद ही घर लौटेगी। केतकी सुबह से शाम तक स्कूल में पढ़ाती और गौरव के साथ मिलकर एग्ज़ाम्स की तैयारी करती। अगले ही साल गौरव ने यूपीएससी क्रैक कर दिया और वो आईपीएस बन गया। उसकी कामयाबी पर केतकी बहुत खुश थी। और फिर उसी शाम, आज मैं तुम्हारे लिए बहुत खुश हूँ गौरव, बताओ तुम्हें क्या चाहिए?
पक्का, जो मांगूँगा वो दे सकोगी।
अब अब बताओ, जितने पैसे हैं मेरे पास सब खर्च कर दूँगी तुम्हारे लिए।
मुझे तुम्हारे पैसों की नहीं, बल्कि तुम्हारी ज़रूरत है केतकी। वो भी पूरी ज़िंदगी के लिए। मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। क्या हुआ, क्या मैं तुम्हें पसंद नहीं हूँ?
बहुत पसंद हो, लेकिन एक आईपीएस के घर वाले कभी एक काली गरीब लड़की के घर रिश्ता लेकर नहीं आएँगे।
पर मैं तो तुमसे प्यार करता हूँ ना।
इसीलिए तो कह रही हूँ, तुमने खुद को साबित कर दिया और अब मेरी बारी है, ताकि तुम भी अपने घर वालों को शान से मेरे घर ला सको। उस दिन के बाद से केतकी ने और ज़्यादा मेहनत करनी शुरू कर दी। ऐसे ही एक साल बीत गया। केतकी ने अपना एग्ज़ाम दे दिया और फिर एक दिन उसे पता चला कि उसके भाई की तबीयत काफ़ी खराब है। वो फ़ौरन अपने भाई से मिलने पहुँची। केतकी के आने से उसके भाई को बहुत खुशी हुई, जबकि उसकी भाभी सुनीता उसे देखकर चल भुन गई। केतकी की सेवा से उसका भाई जल्दी ठीक हो गया और फिर एक दिन, सुनो, आज गाँव से कुछ लोग आ रहे हैं।
अच्छा क्यों?
अरे वो मैंने केतकी की शादी की बात की थी। वो हमारे गांव का एक लड़का है, खुद की टैक्सी चलाता है। थोड़ा काला है पर केतकी भी तो काली है। सुनील अपनी पत्नी से कुछ कह नहीं पाया। उसे लगा कि शायद केतकी की यही किस्मत है। शाम को सुनील के घर के बाहर एक टैक्सी आकर रुकी। वो टैक्सी वाला अपनी माँ को साथ लेकर केतकी को देखने आया था और फिर, जल्दी कर, लड़के वाले आ गए कब के? हाँ भाभी, मैं तैयार हूँ। सुनीता केतकी को लेकर गेस्ट रूम में आ गई। टैक्सी वाले को देखकर सुनीता ने कहा, ये है मेरी ननद केतकी, स्कूल में पढ़ाती है, ठीक ठाक कमा लेती है। वो क्या है ना, थोड़ा दौड़ धूप ज्यादा करती है तो इसीलिए रंग थोड़ा दब गया है। झूठ मत बोलो भाभी, मैं तो बचपन से ही काली हूँ। चुप कर, बड़ी मुश्किल से ये लोग फंसे हैं। नहीं भाभी, मुझे इन लोगों को नहीं फंसाना। वो देखो भाभी, लड़के वाले तो अब आए हैं। हैं? आप कौन हैं और आप इसे सल्यूट क्यों कर रहे हैं?
नमस्ते, मेरा नाम गौरव है और मैं निशांतपुरा का एसपी हूं। आपसे केतकी मैडम का हाथ मांगने आया हूं।
केतकी मैडम?
जी, केतकी ने यूपीएससी टॉप किया है, अब वो एक आईएएस ऑफिसर बनेंगी।
इतना सुनते ही टैक्सी वाला चुपचाप वहां से खिसक लिया और सुनीता का मुंह खुला का खुला रह गया। पटवारी की बहन की बोलती आईएएस ननद के सामने बंद जो हो गई थी। राघव, आप मुझे जल्दी लेने आइएगा।
शीतल, ये क्या हो गया है तुम्हें? तुम्हारा भाई पंकज कब से तुम्हें बुला रहा है। अब तुम मायके जा रही हो तो कुछ दिन रुक कर ही आना। आखिर भाई है तुम्हारा वो, आखिर इतनी दूरी क्यों भाई?
तुम्हें तो बस अपनी आजादी प्यारी है, किसी की फीलिंग्स की तुम्हें कोई कदर नहीं। एक बार कह दिया ना, दो तीन दिन में ही वापस बुला लेना।
अच्छा बाबा, ठीक है।
इतना कहकर राघव ने शीतल को यश के साथ ट्रेन में बिठा दिया। कुछ देर बाद यश सो चुका था, शीतल की भी आंख लग गई। फिर तड़के सुबह शीतल का फोन बजा।
शीतल कुछ देर बाद ट्रेन स्टेशन पर पहुंच जाएगी। मैं पंकज को फोन कर देता हूं, वो तुम्हें और यश को लेने स्टेशन आ जाएगा।
नहीं नहीं, उसकी कोई जरूरत नहीं है, मैं ऑटो लेकर खुद चली जाऊंगी। ये कहकर शीतल फोन काट देती है। अब उसके मन में कई सवाल जवाब तहलका मचा रहे थे। उसे मायके के वो पुराने दिन याद आ रहे थे। पंकज बेटा, जा, शीतल बेटी स्टेशन पर पहुंचती ही होगी, जाकर ले आ उसे। बच्चे और सामान के साथ आने में उसे परेशानी होगी।
मां, वो पहली बार थोड़ी ना आ रही है और वो पूरे शहर से परिचित है। वो तो हमारे सागरपुर की डॉन थी, वो अपने आप आ जाएगी।
देख, मेरे जीते जी तू मना मत कर, मेरे मरने के बाद जैसा रिश्ता निभाना है निभाते रहना। ये बातें सोचकर शीतल के चेहरे पर हल्की मुस्कुराहट आ गई, लेकिन अगले ही पल वो उदास हो गई। दरअसल शीतल की मां की मौत को एक साल बीत चुका था। जब उसकी मां जिंदा थी तो वो किसी न किसी बहाने से शीतल को बुला ही लेती थी और शीतल भी पूरे हक से जाती थी कि ये तो मेरी माँ का घर है। लेकिन अपनी माँ के गुजरने के बाद तो मानो शीतल का मायके से वो जुड़ाव रहा ही नहीं था। उस एक साल में कितना कुछ बदल चुका था। अब उसे अपने मायके में पहले जैसा अपनापन नहीं लगता था।
अभी तक माँ होती तो दस बार फ़ोन कर चुकी होती, लेकिन भैया भाभी का अभी तक एक भी फ़ोन नहीं आया। कुछ देर बाद गाड़ी स्टेशन पर आकर रुकी। शीतल ने ऑटो किया और मायके पहुँच गई। अरे, दीदी आ गई आप, आइए आइए, हम कब से आपकी राह देख रहे थे।
अब कैसी हो दीदी? और मेरा ये शैतान भांजा कैसा है? ये ले यश, चॉकलेट खा। Thank you मामा।
दीदी, आप अपना ये सामान गेस्ट रूम में रख दीजिए, आपका बिस्तर भी वहीं लगा हुआ है। नहीं भाभी, मैं माँ के कमरे में ही सो जाऊँगी। अरे लेकिन उसे तो हमने अब स्टोर रूम बना दिया है। वो क्या है ना, घर में एक्स्ट्रा सामान रखने की जगह ही नहीं थी। शीतल को ये जान अच्छा नहीं लगता। वो चुपचाप अपना सामान गेस्ट रूम में ही रख देती है। फिर शाम को वो भाभी का हाथ बटाने किचन में जाती है। यहीं तो रखा था, न जाने कहाँ है। क्या हुआ दीदी, क्या ढूंढ रही हो? भाभी, माँ का वो स्टील वाला डिनर सेट नहीं मिल रहा जिसमें वो अक्सर हमारे आने पर खाना परोसती थी। अच्छा वो, उसे तो मैंने निकाल दिया। वो क्या है ना, रसोई में बहुत भीड़ हो रही थी, इसलिए मैंने सभी बेकार चीज़ें फिकवा दी। आप चिंता मत कीजिए, मैंने डिस्पोजेबल ग्लास और प्लेट्स मंगवा ली हैं, उसी में खा लेंगे तो बर्तन धोने का झंझट ही नहीं रहेगा। माँ थी तो वो हमेशा स्टील के बर्तन में ही खाना परोसती थी, लेकिन आज। दीदी, किस सोच में पड़ गई? आप बैठिए, मैं खाना परोस देती हूँ। वो सभी डिनर करने बैठे। डिनर में आज भाभी ने दाल और कद्दू की सब्ज़ी बनाई थी। ये देख शीतल को पुराने दिन याद आते हैं।
भाई वाह माँ, आज तो तरह तरह के पकवान बन रहे हैं। बड़ी खातिरदारी हो रही है माँ अपनी बेटी की है।
हाँ तो एक ही तो बेटी है मेरी, ना जाने ससुराल में अपनी पसंद का कुछ खा भी पाती होगी या नहीं। ले बेटी खा, और मेरे नाती के लिए मैंने इनके पसंद के नूडल्स और बर्गर भी बनाए हैं। <laughs>
नानी माँ, तुम बहुत अच्छी हो, हमारा कितना ख्याल रखती हो।
तभी यश अपनी माँ से,
माँ, मुझे नहीं खानी ये कद्दू की सब्ज़ी। नानी माँ थी तो वो हमारे लिए कितना अच्छा अच्छा खाना बनाती थी।
चुप कर यश, ऐसा नहीं बोलते, जो बना है हमें वही खाना चाहिए। चलो अब चुपचाप से खाना खाओ। शीतल को मायके आकर रह रहकर अपनी माँ की याद सताती थी। ऐसे ही तीन दिन बीत गए। तीन दिन अपने मायके में रहने के बाद अगली सुबह शीतल की रवानगी थी। जाने से पहले पंकज एक चाबी लेकर आया और उसने शीतल को दी। ये क्या है भैया?
दीदी, ये माँ के कमरे में जो संदूक रखा था, उसकी चाबी है। वो शायद उनका सबसे अज़ीज़ संदूक था और माँ मुझसे ज़्यादा तुमसे लाड रखती थी। इसलिए मैं और तुम्हारी भाभी चाहते हैं कि इसे आप ही खोलो।
लेकिन ऐसा क्यों? क्योंकि दीदी इस पर आपका अधिकार है। माँ हमेशा कहती थी कि मेरे मरने के बाद ये पूंजी शीतल को देना, वही इसकी कीमत समझ सकती है। इसलिए बेहतर होगा अगर आप ही इसे खोलें।
कांपते हाथों से शीतल ने वो बक्सा खोला। उसमें सबसे ऊपर शीतल के पापा का वो खादी वाला कुर्ता पजामा रखा हुआ था जो कि उनका पसंदीदा था।
गायत्री से संभाल कर रखना, मैं इसे पंकज के जन्मदिन पर पहनूँगा। हाँ।
हद करते हो जी, दुनिया इतनी आगे बढ़ चुकी है, वो कोट पैंट और सफारी सूट पहनती है और तुम ये खादी का कुर्ता पहनोगे।
दुनिया जो पहनती है पहनने दो भाई, लेकिन मैं तो यही पहनूँगा। हाँ।
लेकिन पंकज के जन्मदिन का अरमान मन में दबाए पापा एक दुर्घटना का शिकार हो गए और सब कुछ यहीं छोड़कर चले गए। शायद उस दिन से वो कुर्ता माँ का अजीज हो गया था। उसके नीचे देखा तो भाई के अन्नप्राशन के कपड़े रखे हुए थे। शीतल ने जब और गहराई से देखा तो उसमें एक गुड़िया रखी हुई थी, जिससे शीतल बचपन में खूब खेलती थी। कितनी ही ऐसी यादें उस संदूक में कैद थी, जो शायद एक माँ के लिए बहुत खास थी। ये सब देख शीतल की आंखों में आंसू आ गए और उसने अपनी भाभी से कहा, भाभी, क्या ये संदूक में? हाँ हाँ दीदी, इसकी कीमत आपसे ज्यादा कोई नहीं समझ सकता। आप बेझिझक इसे ले जा सकती हैं।
दीदी आती रहना, तुम आती हो तो लगता है माँ आ गई। इस घर को कभी पराया मत समझना, इस घर में तुम्हारा सम्मान हमेशा होगा, ये एक भाई का वादा है।
पंकज की ये बात सुनकर शीतल उसके गले लग गई। दोनों के आंसू छलक पड़े। फिर अपनी माँ की तस्वीर को देखते हुए शीतल ने कहा, जा रही हूँ माँ, लेकिन तेरे बगैर मायका क्या होता है आज ये जान लिया। तुम सिर्फ आंखों से दूर हुई हो, लेकिन तुम्हारी मौजूदगी तो मायका शब्द में ही है। तुम्हारी मौजूदगी हमेशा इस घर में और हमारे दिलों में रहेगी माँ।